नमस्कार, आप सबका मेरा यूट्यूब चैनल palmistry healer में स्वागत है। टीचिंग पामिस्ट्री के अंदर मैं आप लोगों को चीज़ें सिखाता हूँ ऐसी जो शायद आपने नहीं देखी हो ना सुनी हो। अब देखो, आपने देखा होगा मोस्टली 99% पाम रीडर बड़ी तिजोरी छोटी तिजोरी कहना शुरू कर देते हैं। तिजोरी समझते हैं ना, मनी ट्रायंगल और तिजोरी, कि ये दोनों रेखा यहाँ से बंद हैं और एक रेखा से सपोज ये ये जा रही है तो इसको कहते हैं ये वाले को कि बड़ी तिजोरी है। कहते हैं ना बहुत पैसा होगा, बहुत पैसा होगा, ये बड़ी तिजोरी है, ऐसे ही बोलते हैं ना। बोलते हैं या नहीं बोलते हैं? बोलते हैं, ठीक। तो इसमें पैसे की इन्वॉल्वमेंट को कहाँ पर डाल दिया गया, किसने डाला? यानी आधा ज्ञान, पता ही नहीं, असलियत ही नहीं पता। चलो इसको ना हम सीखते हैं, ठीक है, सीखते हैं। देखो ये ना तीन लाइनों से बनता है। एक हमारी लाइन मस्तिष्क रेखा, जीवन रेखा और स्वास्थ्य रेखा, इनसे एक त्रिकोण बनता है। अब ये त्रिकोण को समझना है कि ये क्या कहता है, ठीक है। चलो, मैथ्स गणित जिसको आता था ये तो पता है कि अगर कोई ये डिग्री है ऐसे, ये 90 डिग्री होगा। अगर ये पूरी की पूरी फैल जाएगी 180, अगर ये है ये 45 डिग्री, ये होगी ये 25 डिग्री, ये तो पता था ना, मैथ्स तो आता है ना हम सबको, आता है या नहीं आता है? तो इट मीन्स कि ये पहले पकड़ना जरूरी है कि पहला कोण बनता किस वाली लाइन से है। प्रथम कोण, प्रथम कोण, ठीक है। अगर जीवन रेखा, समझते रहना, और मस्तिष्क रेखा जुड़ी हुई हो, जीवन रेखा और मस्तिष्क रेखा जुड़ी हुई हो और 20 से 25% का डिग्री का कोण बना हो, 20 से 25 डिग्री का कोण बनता हो, तो यह किस चीज को बताता है? 20 से 25 का क्या मतलब है? देखो मैंने आपको क्या सिखाया, अभी हम ये चीज करते हैं, ये 90 डिग्री का हो गया, ये 90 डिग्री का कोण, ठीक है। ये कोण हमारा, मैं कोण दिखा रहा हूं, ये लगभग 42-45 डिग्री का हो गया, ये 30 के करीब हो गया।
ये वाला कोण, यानी ये यहीं तक बना हुआ है। अब इससे क्या होगा, ये व्यक्ति की दूरदर्शिता और बुद्धि को बताता है। समझ रहे हो, इसमें फेट लाइन आई है ना। अब अगर इसको मैं और कम करता रहूं तो एक लॉजिक समझो, ये लॉजिक क्या है, ये कम होता रहेगा, ये ऑफशूट कम होता रहेगा ना। अब जब ये ऑफशूट कम होता रहेगा तो व्यक्ति की लाइफ में क्या होगा, मनुष्य बहुत बुद्धिमान तो होगा ही होगा क्योंकि उसने माइंड लाइन को पकड़ा है, लेकिन वह ईर्ष्या करने वाला होगा, थोड़ा सा क्रूर प्रकृति का होगा। जीवन रेखा और शीर्ष रेखा प्रारंभ में दूरी पर हो, दूरी तक रही हो तो, यानी ये और ये दूरी तक जुड़ी रही हो तो इसका मतलब ये है, देखो अभी समुद्र शास्त्र में दिखाऊंगा क्या चीजें लिखी हैं, ये दोनों जुड़ कर रही हो तो हम लोग कहते हैं जीवन का विकास नहीं होता, ये नहीं होता, यही कहते हैं ना, और उसके ऊपर ये वाला कोण बना हो तो अब इससे क्या होता है, व्यक्ति को साहस की कमी होती है, अपॉर्चुनिटी गैदर करने में वो साहस की कमी क्या है, अगर कोई दूर जॉब मिल रही है, साहस की कमी है, मैं जाऊं नहीं जाऊं, नहीं मैं नहीं नहीं, यानी उसके अंदर साहस कम होगा, आलस ज्यादा होगा, अपॉर्चुनिटी को गैदर करने में दिक्कत आएगी। यही तो सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। हम इसको इस तरीके से समझे ना। और अगर इस वाले डिग्री कोण को मैं बढ़ाता जाऊं, अगर मैं सपोज यहां से लेकर ऐसे कर दूं, ऐसे लगभग 60% पे कर दूं, 65% पे कर दूं, अब मुद्दा यह आता है कि ये वाली लाइन छोटी हो और यहां से पतली हो, ठीक है, और ये ऐसे चल रही है, ठीक है, ये ऐसी, या पतली हो या इस पर टच ना करे, पतली हो या टच, तो आप कहते हो कि यहां पर पैसा रुक जाएगा, खर्चे ज्यादा होंगे, यही कहते हो ना। तो यहां तक का मतलब है कि बुद्धि की में कमी, यानी डिसीजन लेने में कमी, डिसीजन लेने में कमी। और अगर ये बढ़ जाती है, इसका मतलब क्या होता है, कंजूस रहना, दूसरों की परवाह ना करना, अपने लिए सोचना, और उसे भविष्य की चिंता रहती है। सर वो तो मछली वाले अंकल कहते हैं क्रॉस रहे तो मछली, तो ये जो है भविष्य की चिंता रहती है। नहीं ना, आपको मैं पहले, सर आपकी बात ही नहीं समझ आ रही, आप, आप ना गलत तरीके से समझ। चलो समुद्र शास्त्र दिखाता हूं। देखो बृहत कोण के सामान्य लक्षण बताए गए हैं, वह बताया चुका हूं कि इनकी तीन भुजा होती है, शीर्ष रेखा, जीवन रेखा, स्वास्थ्य रेखा। इन तीनों इन तीनों से तीन कोण बनते हैं। यदि शीर्ष रेखा और जीवन रेखा के मिलने से कोण बनता है तो उसका विचार हम करते हैं। प्रथम कोण, प्रथम कोण यदि यह कोण 20 से 25 डिग्री का है, पहले उन्होंने एक कोण बना दिया 90 डिग्री का, यह 90 डिग्री का कोण है, ठीक है। अगर 20 से 25 डिग्री का बनता है तो सुंदर हो, ये अच्छे तरीके से बना है, जीवन रेखा और शीर्ष रेखा मिली हुई हो, अच्छे ढंग से बना है, बुद्धि बुद्धिमत्ता को बताता है, दूरदर्शिता को बताता है। अब इसमें मनी कहां से आ गई? यह कोण 10 से 15 परसेंट डिग्री का बना हो तो मनुष्य बहुत बुद्धिमान किंतु ईर्ष्या करने वाला क्रूर प्रवृत्ति का होगा। किंतु जीवन रेखा शीर्ष रेखा प्रारंभ तक दूर तक जुड़ी हुई हो। अब जीवन रेखा और मस्तिष्क रेखा दूर तक यह मिली हुई है, जीवन का विकास नहीं होता, ये कहते हैं ना सारे लोग। इसमें कहाँ है कि जुड़ी हुई तो साहस की कमी होती है, अपॉर्चुनिटीज आती हैं लेकिन गैदर, साहस की कमी गैदर नहीं कर पाएगा, साहस की कमी है, गैदर नहीं कर पाएगा, घर से दूर नहीं जा पाएगा, सोचेगा, दस बारी सोचेगा। समझ में आई नहीं आई? तो हमने एग्जैक्ट वो चीजें पढ़नी है जो समुद्र शास्त्र में लिखी है, हमने वो नहीं सीखना जो कि कॉपी पेस्ट लगा हुआ है। कॉपी पेस्ट जैसे आजकल कोरोना के कारण क्या हो रहा है, ऑनलाइन क्लासेस हो रही है बच्चों की, धड़ाधड़ नब्बे परसेंट मार्क्स आ रहे हैं, धड़ाधड़ नब्बे तो कुछ है ही नहीं, मुंह उतर जाता है। जो बच्चा चालीस परसेंट नहीं मार्क्स लाता, उनके माँ बाप आजकल ऐसे फूल के बने हुए हैं, हमारा बच्चा तो पचानवे परसेंट लाया, और वो कोरोना से पहले चालीस परसेंट के लाले पड़े हुए थे, ट्यूशन पढ़ाई जा रही थी। ये क्यों? क्योंकि वो टिपन टिपाई हो रही है। टिपन टिपाई समझते हैं? एक माँ सामने बैठ जाएंगी, बहन बैठ जाएगी, टीच एग्जाम देना है, गाइड खोल के बैठे, हाँ बेटा वो चुप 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 चुप, उधर से माइक बंद करा और देख लिया, ये देख लो, सब ऐसे हो रहा है। हो रहा है नहीं हो रहा? कितने अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं बच्चों के कोरोना के चक्कर में। तो वो क्या है, टीपन टिपाई हो रही है, हो रही है ना। देखो अब ये कहते हैं यह कौन साठ पैंसठ डिग्री का होता है, शीर्ष रेखा छोटी हो, स्वास्थ्य रेखा तक ना जाए, यानी या तो कमजोर, यहां पे थोड़ा सा हल्कापन हो या पहुंचे ही नहीं, तो बुद्धि की कमी और गवारपन।
और अगर ये बढ़ जाए, शीर्ष रेखा से लंबी हो जाए, दूसरों की परवाह नहीं करता, सदैव कंजूस रहता है। उसे सदैव चिंता रहती है भविष्य में पैसे की दिक्कत ना आए। कंजूसी किस लिए कर रहा है? सेविंग करने के लिए, सेविंग। और हम कहते हैं यह क्रॉस है तो ये क्रॉस जो होता है ना, ये कहता है कि मेरा मेरा भविष्य क्या होगा। तो रटी रटाई बातें बोल रहे हैं ना। मैं आपको वही बुक में से, समुंदर समुद्र शास्त्र में से चीजों को पढ़कर कोई भी आपको चीजों को इधर उधर नहीं कर रहा हूं। मैंने मेरे इतने वीडियो बनने के बावजूद भी मनी ट्रायंगल की इंपॉर्टेंस को मैं वैल्यू ही नहीं देता। अभी एक वीडियो बनाया मैंने महान लोगों का असलियत, तो मैंने एलन मस्क के हाथ में दिखाया कि मनी ट्रायंगल नहीं था और दुनिया का सबसे अमीर आदमी था, दुनिया का सबसे अमीर आदमी था और उसके हाथ में मनी ट्रायंगल नहीं था। क्या कहोगे? मुझे पता है ना कि ये रेखाएं एक्चुअल में करती क्या हैं, और ये बना दिया गया है, बन गए, बन गए। हम तो पामिस्ट हैं, हस्तरेखा देखते हैं। चलो इसमें भी देख लेते हैं हम, इससे अगला भी देख लेते हैं। अगर शीर्ष रेखा और जीवन रेखा आपस में ना मिली हुई हो तो क्या होता है? जिस और प्रवृत्ति होगी ना उसे और काम करेगा, यानी वो जो अपॉर्चुनिटी जिस वक्त गैदर, छोटी बड़ी जैसी मिल रही होती है उस पर वो आगे बढ़ता है। और अगर शीर्ष रेखा और जीवन रेखा के बीच में अधिक अंतर हो, अब इसको क्या समझते हैं? देखो ये क्या बताया है, नीचे वाली का क्या मतलब है? शीर्ष रेखा और जीवन रेखा में अधिक अंतर हो तो दूर द, दूर साहस और दूरदर्श अदूरदर्शिता को बताता है। यदि शीर्ष रेखा और जीवन रेखा के बीच में अधिक अंतर हो, अब इसका मतलब क्या है? ये और ये, इसका मतलब क्या है? यानी ये कोई भी डिसीजन सही नहीं ले पाएंगे, ये अपनी मर्जी के मालिक होते हैं। इन पर अगर कोई शासन करना चाहे तो ये अपने हिसाब से चलते हैं। तो यानी इस पर भी तो ट्रायंगल बन सकता है, इस पर भी तो वो बन सकता है, तभी तो बताया। अब ये आप कहते हो खुला है, खर्चे होंगे, खर्च, यहां मनी की तो बात ही नहीं है, मनी की बात ही नहीं है। मनी की बात क्यों आएगी? बड़ी तिजोरी क्यों कहोगे आप इसे?
फिर छोटी तिजोरी के लिए आप क्या करते हो, जानबूझ के ना ये वाला ट्रायंगल बना देते हो। ये वाला ट्रायंगल जिसके बंद में होगा उसके पास बहुत पैसा आएगा। अरे नहीं होता। इससे क्या पता लगता है कि कितना पैसा जुड़ा है या नहीं जुड़ा है? दिखाता हूं आप। ये क्या लिखा है, ये पहले ये बनाया ऐसे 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 करके ऐसे ऐसे बनाया। यदि शीर्ष रेखा भद्दी हो, यानी माइंड लाइन भद्दी का मतलब टेढ़ी मेढ़ी, कमजोर हो, नीचे की ओर झुक जाए, त्रिकोण का स्थान बहुत छोटा हो जाए, ये छोटा हो जाए, तो ये स्वास्थ्य भी अच्छा नहीं रहेगा। अगर ये वाली लाइन सही है स्वास्थ्य अच्छा रहेगा और व्यापार में असफलता को बताएगा। अगर ये वाली लाइन टेढ़ी है तो असफलता बताएगा, अगर सीधी है तो नहीं बताएगा। हाँ, माइंड लाइन अगर लहकदार है तो उसे कठिनाइयां आएंगी डिसीजन लेने में, डिसीजन लेने। अब देखो, यदि यह स्थान मुलायम है, यानी हथेली मुलायम है, भारी है, पीलापन लिए है, उंगलियां छोटी हैं, मोटी हैं, तीसरा पौर उसका फूला हुआ है, देखा ना लोगों का फूला, वो लोग क्या करते हैं, संसारिक सुख जीवन का उद्देश्य उनका पैसा कमाना है, पैसा कमाना है। और आप कहते हो शनि से अगर रेखा चलती है तो पैसा कमाने के लिए प्रेरित करती है, हृदय रेखा अगर शनि से चलती है तो पैसा। क्या है ये palmistry, तुक्के की palmistry क्या है? हंसी आती है, ऐसा लगता है कि मैं ना किसी गलत जगह पर आ चुका हूं। मैं किसको समझाऊं कि ये गलत पढ़ रहे हो, गलत पढ़ रहे हो बेटा, इससे कुछ नहीं फायदा मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा, सुधारो अपने आप को। अब देखो, यदि शीर्ष रेखा और स्वास्थ्य रेखा गोलाईदार हो, जिस कारण यह स्थान छोटा हो, कायरता, शूरता और कंजूसी का लक्षण बताता है। शूद्रता, कंजूसी का लक्षण। अगर यह सख्त है परिश्रमी होगा। त्रिकोण बड़ा उन्नत ना हो, हृदय रेखा मंगल क्षेत्र के प्रथम क्षेत्र के ऊपर से जाती हो, हथेली के बाहर जाती हो, मनुष्य बहुत कंजूस होता है। अब एक बात बताओ, इसमें कंजूसी कहां से आ रही है? अब इसको जरा समझते हैं ना। यदि यह त्रिकोण बड़ा है, उन्नत ना हो, यह त्रिकोण बड़ा है, ठीक है, ये बड़ा है लेकिन उन्नत नहीं है, यानी बीच का एरिया वो डेवलप नहीं है, और हृदय रेखा और मंगल के प्रथम क्षेत्र के ऊपर से और जाती हो, हृदय रेखा और हृदय रेखा, ये हृदय रेखा है ना, हृदय रेखा और मंगल मंगल, हृदय रेखा और मंगल के प्रथम क्षेत्र के ऊपर से जाती हो, यानी ये थोड़ा सा ऊपर से जाती हो और हथेली के बाहर तक चली जाए तो बाहर तक, बाहर तक पीछे तक चली जाए तो व्यक्ति कंजूस रहता है, कंजूस रहता है। तो मैंने आपको क्या बताया, तीसरा भी दिखाता हूं, तीसरा कोण, ये क्या लिखा हुआ है, तीसरा कोण, स्वास्थ्य रेखा जीवन रेखा को स्पर्श ना करती हो और यह का, यह, यह कोण पूरी तरह से नहीं बनता है उस केस में। अभी समझाता हूं। यदि दोनों रेखाओं के बीच में कुछ स्थान खुला हो तो अच्छा होता है। देखो ये क्या कह रहे हैं, ये कह रहे हैं ये ठीक है, स्वास्थ्य रेखा इससे जुड़ी नहीं है। कौन, पहले हम इस पे बना रहे थे ना, इस पे नहीं बनाना, वो कह रहे हैं इस पे नहीं बनाओ, वो कह रहे हैं कि ये यहां से स्वास्थ्य रेखा को निकाल दो, इसके अंदर एक स्थान दे दो, इसे गैप दे दो, गैप दे दो, एक तो स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, ठीक है, ये गैप है, गैप है, ठीक है। और अब इस पर ये चाहे ये टच हो रही है चाहे नहीं हो रही है, समझते रहना। अब मैंने क्या करा, एक रेखा को यहां जोड़ दिया, ये जोड़ दिया। अब मैं क्या कहता हूं आपको, यही तो मैं समझाता हूं कि ये जो पोर्शंस होते हैं ये होते हैं, अच्छा होता है। और इन्होंने कहा है अच्छा होता है केवल, ये बहुत अच्छा होता है, ये अच्छा है, स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा, जीवन में भी अच्छा रहेगा, आदमी सफलता भी प्राप्त करता है। ये तो पहले मोर देन टू प्रॉपर्टीज के साइन बन गए। अब इसने वी शेप ले ली अगर इस वाले ने, तो कितनी तरक्की करेगा अगर ले ली, इस रेखा से इस रेखा का मिलाप बन गया तो बताओ जरा मुझे कितना ले लेगा, कितना करेगा। तो मेरा कहने का क्या भाव है, आप लोग किस पामिस्ट्री को इंपॉर्टेंस देते हो कि भैया ये जुड़ा है कि बड़ी तिजोरी, पूरे वीडियो बड़ी तिजोरी के साथ बने हुए हैं, और मैं ये कहता हूं ये और ये लो, मैंने यही बनाया, बस केवल इतना बनाया। पता है कितना अमीर आदमी है ये। ये अगर पोर्शन बन गया, ये चाहे यहां से निकले या कहीं से निकले, मैंने कहा मैंने एक रेखा को सीधा लेकर टर्न करके यहां जोड़ दिया। अब इस व्यक्ति के पास कितना पैसा होगा, अंधा पैसा होगा।
तो मैं तो नहीं मानता ना। मैंने आपको क्या दिखाया, मैंने तो आपको समुद्र शास्त्र दिखाया ना। देखो उन्होंने क्या कहा, पहला पहला इसके साथ बनाया, दूस, दूसरी लाइन ये बनाई, तीसरी लाइन ये बनाई, यानी तीन दो, यानी पहला दूसरा तीसरा, इन तीन से आपने कहा कि ये तो बहुत बड़ा बढ़िया कारण होता है। मैंने कहा इसमें तो मनी का काम ही नहीं है, ये तो जीवन रेखा है, ये आपका व्यापार है, व्यापार में आप किसकी सहायता से आगे बढ़ते हो बताओ? जीवन में अपॉर्चुनिटी की सहायता लेते हो, माइंड का उपयोग करते हो, सफल बनते हो। इसमें सफलता में आपको मनी कितनी जोड़ रहे हो, वो जोड़ना यहां पर मेंशन होता है। कौन सा घर खरीदा, कब चले गए, कब दो रेखा आई, कब टर्न ले लिया, कब आपने ट्रांसफर लिया, कब क्या करा, तो यानी ये रेखाओं पर जिंदगी चलती है। चलती है या नहीं चलती है? याद रखो ये डिग्री पर काम करता है। ये जितना ये छोटा चलता जाएगा ना, अपॉर्चुनिटी कम मिलेगी। जितना ये ऊपर चलता रहेगा थोड़ी और अपॉर्चुनिटी, थोड़ी और अपॉर्चुनिटी, थोड़ी और अपॉर्चुनिटी। आप इस तरीके से अपनी लाइफ को समझो। आपने ये नहीं कहना कि ये एक ऑफशूट यहां से लेकर यहां तक है तो आपकी लाइफ यहां से यहां तक बहुत बढ़िया रहेगी। क्यों रहेगी? जरा इस पे प्रकाश डालें, इस ऑफशूट पे प्रकाश डालें। आंखें खोलो, बताता हूं मैं। जी, आप मुझे बताओ आदमी का जीवन कहां से शुरू होता है? यहां से होता है ना, इस जगह से जीवन शुरू हो रहा है, हो रहा है ना। ये ये 20 साल की रेखा होती है, समझते रहना, ये 20 साल की रेखा है। अच्छा अब मुझे बताओ, ये 21 हुआ, ये 22 हुआ, ये एक ऑफशूट यहां पर आ रहा है, ये समझते रहना। अभी हम डिग्री को समझते रहते हैं, डिग्री डिग्री डिग्री। अभी मैंने जो बताया, ये देखो, ये मान के चलो मैं ऐसे ही सिखा रहा हूं, 20 साल, 21 साल, 22 साल, 23 साल, जैसे ही ये 24 साल आया, यहां से ये एक्टिवेशन शुरू हो गया। अब ये और ये मान के चलो आपने एक मान लेना है, यहां पर एक लाइन को खींच कर कि ये लाइन है यहां पर, मान के चलो ये लाइन है। अब ये ये वाला एक एक कोन बन गया ना, एक कोन बन गया ना, यहां से उपलब्धियां इसके पास आनी शुरू होंगी। और ये कोन नीचे नीचे जा रहा है ना, नीचे नीचे जा रहा है, अब उपलब्धियां कम होनी शुरू हो गई। अब ये देखो, ये डिग्री कोन कम हो रहा है ना, अब इस जगह पर जितना ये कम होता रहेगा और इस जगह पर आकर इसे बहुत दिक्कत आएगी।
इस जगह पर दिक्कत आएगी क्योंकि ये खत्म हो रहा है इस वक्त। तो क्यों कहते हो कि शुरू हो रहा है? देखो अभी आपको क्या बताया, डिग्री कोण अगर 20, 15 से 20 मान के चलो, ये वाला था, ये एक रेखा थी, ये डिग्री कोण बना हमारा 20 का, 20 का बना। अब यहां से लेकर यहां तक की जो लाइन, ये जिंदगी, ये तो ठीक, जैसे जैसे यहां पर आएगी ये तकलीफें इसकी लाइफ में है। अब एक रेखा को बीच में जरूर डाल दिया जाएगा अगर इसको और अपॉर्चुनिटी डालनी है, ठीक है। कभी-कभी आपने देखा है ना कैसे हाथ होते हैं, ये रेखा होती है, उसके साथ साथ एक ऑफशूट ऐसे आ जाता है। एक तो ये जुड़े हुए वो ऑफशूट होते हैं, एक झूलता हुआ ऑफशूट होता है, एक ऐसे होता है, एक ऐसे होता है, और कोई कोई ऑफशूट ऐसे करके ऐसे होता है। होता है नहीं होता? ये ऑफशूट जो होगा ना, ये वाला जो त्रिकोण बना है ना, यहां इसकी लाइफ में ज्यादा अपॉर्चुनिटीज में इस लाइन ने इसको अपॉर्चुनिटी दिलाकर अब एक सेटिस्फेक्शन दिला दी यहां से यहां तक की कि बेटा तेरे पास पैसा है, तेरे पास पैसा है, और इनमें नहीं है, इनमें नहीं है, इनमें वो स्ट्रगल मेहनत करता हुआ चलेगा। तो आप ये क्यों कहते हो कि यहां से शुरू हुआ है? यहां से क्यों शुरू होगा? जीवन रेखा से कैलकुलेशन को आगे पकड़ता हूं मैं, ऐसे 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 ऐसे, इसी को पकड़ते हुए मैं आगे चलता हूं, चलता हूं या नहीं चलता हूं? तो जब ये नीचे की तरफ त्रिकोण बन रहा है तब कैसे होगा? अब दो बारी लाइफ में जरूर चीजें होती हैं। अब देखो कोई व्यक्ति यहां से पकड़ता हुआ चल रहा है, यहां से, तो आपने कैसे इनकी लाइफ में चीजें लेनी है, तब इनकी लाइफ में यहां से, तब यहां से आएगी चीजें। यानी ये वाली लाइन इस जगह पर अगर फेट लाइन मान के चलो, ये इनका 21 साल का समय है फेट लाइन पर, तो 21 से लेकर इसका ये समय यहां से लेकर यहां तक का मान के चलो ये 30 साल का समय है। तो 21 से 30 का साल का समय इनका अच्छा जाएगा। और वही 21 से 30 में यहां पर भी देख लेना अच्छा ही साइन बना होगा। 21 से 30 का जब ये वाला ऑफशूट यहां अच्छा बना है ना, तो इधर भी वो साइन अच्छा बना बनेगा। तो आपको तो रिवर्स palmistry को पकड़ना चाहिए ना। ये रिवर्स palmistry के कुछ फंडामेंटल्स है, मैं अभी मिक्स नहीं कर रहा इसे, ठीक है। तो ऐसे palmistry को थोड़ा सा सिखाने की कोशिश करिए कि कैसे सीखते हो आप लोग, क्या गलत सीखते हो आप, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।